हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए अभ्यास प्रश्न पत्र लेके आए हैं। अभ्यास पुस्तिका प्रश्न बैंक के माध्यम से अभ्यास प्रश्न लेके आए हैं, जो महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी विशेष सामाजिक विज्ञान के लिए। और किस कक्षा के है ये? कक्षा आठवीं। चलिए देखते हैं अभ्यास पुस्तिका प्रश्न बैंक उत्तर सहित है ये सामाजिक विज्ञान की कक्षा आठवीं। और इस वीडियो के माध्यम से आपको हम अध्याय एक, अध्याय दो के जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वह प्रश्न बताएंगे, जो आपकी वार्षिक परीक्षा, कौन सी परीक्षा, आपकी वार्षिक परीक्षा 2024 के पाठ्यक्रम अनुसार है और जो आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो क्या देखेंगे आज हम? विषय सामाजिक विज्ञान कक्षा आठवीं वार्षिक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। अभी कोई गैसिंग पेपर नहीं है ये। इसमें आज हम आपको अध्याय एक और अध्याय दो के महत्वपूर्ण प्रश्न बताएंगे। चलिए, अध्याय एक क्या है आपका? अध्याय एक है प्रारंभिक कथन, कैसे, कब और कहाँ। इसका प्रश्न क्रमांक एक, प्रश्न क्रमांक एक क्या कह रहा है? ब्रिटिश शासनकाल के प्रथम और अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? क्या पूछा है प्रश्न में? ब्रिटिश शासनकाल के प्रथम और अंतिम गवर्नर जनरल थे कौन थे? यहाँ से आपको बताना है। अ number Warren Hastings, Lord Mountbatten, ब नंबर लिटन रिपन, स नंबर कर्जन इविन और the number Warren Hastings Dalhousie. तो अब सोचिए यहाँ से आपका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर आपका आ जाएगा अ number Warren Hastings, Lord Mountbatten. ये ब्रिटिश शासनकाल के प्रथम और अंतिम गवर्नर जनरल थे। इसके इस प्रकार सेकंड प्रश्न देखिए। इसके बाद a history of British India क्या है? A history of British India पुस्तक के लेखक थे। ये चारों ऑप्शन में से आपको बताना है। Charles Darwin, Max Muller, James Mill, James Rennell. तो बताइए सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा स नंबर जेम्स मिल। तो इसका सही आंसर कौन सा आएगा आपका? स नंबर जेम्स मिल। फिर प्रश्न नंबर तीन, जब किसी देश पर दूसरे देश के द्वारा दबावपूर्ण आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन किए जाते हैं तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है। अ नंबर पाश्चात पाश्चायीकरण, ब नंबर सामाजिकरण, स नंबर उपनिवेशीकरण और द नंबर स्वदेशीकरण। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका स नंबर औपनिवेशीकरण। नेक्स्ट प्रश्न है, महत्वपूर्ण दस्तावेजों को सुरक्षित रखा जाता है। देखिए बच्चों, यहाँ पे प्रश्न क्या है? महत्वपूर्ण दस्तावेजों को सुरक्षित रखा जाता है। अ नंबर पुस्तकालय में, ब नंबर अभिलेखागार में, स नंबर प्रयोगशाला में, द नंबर संग्रहालय में। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ब नंबर अभिलेखागार। तो इस प्रकार से आपके चार विकल्प अध्याय एक के बताए, जो आपकी वार्षिक परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर पाँच, क्या कह रहा है? इतिहास के आधुनिक काल को विकास युग क्यों कहा गया? प्रश्न क्या है आपका? इतिहास के आधुनिक काल को विकास का युग क्यों कहा गया? तो आप उत्तर बताएंगे।
इतिहास के आधुनिक काल को विकास का युग इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस साल, इस काल, इस काल में विज्ञान, तर्क, लोकतंत्र, यहाँ साल के जगह क्या लिख देंगे आप, इसको क्या कर देंगे, काल। यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका काल, यहाँ साल नहीं है। इस काल में, इस काल में विज्ञान, तर्क, लोकतंत्र, मुक्ति और समानता जैसे आधुनिक, आधुनिकता की ताकतों का विकास हुआ। यहाँ ताकतों का, ताल को लिखा है ना, इसको क्या पढ़ेंगे आप, ताकतों का विकास हुआ। यहाँ पे क कर देंगे, ताकतों का विकास हुआ। इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर पाँच का उत्तर लिखेंगे। इसके बाद प्रश्न नंबर छः है, सुलेख नवीस, सुलेख नवीस किसे कह-, कहा जाता है? तो आप उत्तर दे देंगे सुलेख नवीस या खुशनवीसी। खुशनवीसी ऐसे लोगों को कहा जाता है जो बहुत सुंदर ढंग से, बहुत सुंदर ढंग से चीज़ें लिखते हैं। जो बहुत सुंदर ढंग से चीज़ें लिखते हैं उन्हें क्या कहते हैं, सुलेखन वीस कहा जाता है। इसके बाद प्रश्न नंबर सात, अभिलेखागार से आप क्या समझते, क्या क्या देख सकते हैं? अभिलेखागार में आप क्या क्या देख स-, पा सकते हैं? आप उत्तर बताएंगे। अभिलेखागार में महत्वपूर्ण दस्तावेज, अभिलेखागार में क्या होते हैं, महत्वपूर्ण दस्तावेज, पत्र, ज्ञापन, निर्देश, सुझाव, नीतिगत फैसले, टिप्पणी, प्रतिवेदन सभी शासकीय विभागों के देख रेख देख सकते हैं। अभिलेखागार में आप क्या क्या देख सकते हैं? तो हम दस्तावेज देख सकते हैं, पत्र, ज्ञापन, निर्देश, सुझाव, व्यक-, नीतिगत फैसले, टिप्पणी, प्रतिवेदन सभी शासकीय विभागों के देख सकते हैं। इस प्रकार प्रश्न नंबर सात का उत्तर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर आठ। <clears throat> क्या कह रहा है प्रश्न नंबर आठ, इतिहास को तारीखों से क्यों जोड़ा जाता था? प्रश्न क्या है, इतिहास को तारीखों से क्यों जोड़ा जाता था? आप उत्तर बताएंगे। इतिहास को तारीखों से जोड़ा जाता था क्योंकि हम कुछ खास घटनाओं को महत्वपूर्ण मानकर चलने लगते हैं। ये तारीखें इतिहास को प्रस्तुत करती हैं, इसलिए इनका संबंध जोड़ा जाता है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर आठ का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर नौ, छपाई की तकनीक के प्रसार से जनता को क्या-क्या लाभ हुए? प्रश्न क्या है आपका प्रश्न नंबर नौ, छपाई की तकनीक के प्रसार से जनता को क्या-क्या लाभ हुए? तो आप उत्तर बताएंगे। छपाई की तकनीक के प्रसार से जनता को बहुत लाभ हुए। अखबार छपने लगे, जनता में बहस भी होने लगी, नेताओं और सुधारकों ने अपने यहाँ सुधारकों, इसको क्या पढ़ेंगे, सुधारकों, यहाँ पे सुधारकों, सुधारकों ने अपने विचार को फैलाने के लिए लिखा, कवियों और फैलाने के लिए लिखा, कवियों और उपन्यासकारों ने अपने भावनाओं को व्यक्त करने के लिए लिखा। ठीक है, इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर नौ का उत्तर कंप्लीट हुआ। प्रश्न नंबर दस, औपनिवेशीकरण से क्या आशा है? तो उत्तर बताएंगे, जब एक देश किसी दूसरे के ऊपर अपना प्रभाव स्थापित करता है, जिस कारण वहाँ राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव आते हैं, औपनिवेशीकरण कहलाता है।
प्रश्न क्या है आपका? औपनिवेशीकरण से क्या आशय है? तो आप उत्तर बताएंगे, जब एक देश किसी दूसरे देश के ऊपर अपना प्रभाव स्थापित करता है, जब एक देश किसी दूसरे देश पे के ऊपर अपना प्रभाव स्थापित करता है, जिस कारण वहाँ, जिस कारण से वहाँ राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव आते हैं, औपनिवेशीकरण कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर ग्यारह, जनगणना द्वारा किस प्रकार की जानकारियाँ एकत्रित की जाती हैं? आप उत्तर बता देंगे, जनगणना के जरिए भारत के सभी प्रांतों में रहने वाले लोगों की संख्या, उनकी जाति, इलाके, व्यवसाय के बारे में जानकारियाँ इकट्ठी की जाती हैं। जनगणना के जरिए भारत में सभी प्रांत, सभी प्रदेशों में रहने वाले लोगों की संख्या, उनकी जाति, इलाके और व्यवसाय के बारे में जानकारी इकट्ठी की जाती है। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर बारह, जेम्स मिल द्वारा अपनी किताब में मुख्य रूप से किन बातों का उल्लेखित किया गया है? जेम्स मिल द्वारा अपनी किताब में मुख्य रूप से किन बातों को उल्लेखित किया गया है? तो उत्तर देखिए, अठारह सौ इकहत्तर में स्कॉटलैंड के अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने तीन खंडों में ए हिस्ट्री ऑफ इंडिया किताब लिखी। इस किताब में उन्होंने भारत के इतिहास के निम्नलिखित तीन काल खंडों में बांटा था, हिंदू, मुस्लिम, ब्रिटिश। देखिए प्रश्न नंबर बारह क्या था आपका? जेम्स मिल द्वारा अपनी किताब में मुख्य रूप से किन बातों को उल्लेखित किया गया? तो आप उत्तर बताएंगे, अठारह सौ इकहत्तर में स्कॉटलैंड के अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने तीन खंडों में a history of British India किताब लिखी। इस किताब में उन्होंने भारत के इतिहास की निम्नलिखित तीन काल खंडों में बांटा था, हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश। इस प्रकार से बच्चों यहाँ पे आपका प्रश्न क्रमांक बारह कंप्लीट होता है। इसके बाद प्रश्न नंबर तेरह, औपनिवेशीकरण शासन के दौरान सर्वेक्षण के क्या उद्देश्य थे? उत्तर देखिए, औपनिवेशिक शासन के दौरान सर्वेक्षण के उद्देश्य किसी भी विषय से संबंधित जानकारी इकट्ठा करने को सर्वेक्षण कहते हैं। अंग्रेजों का मानना था, अंग्रेजों का मानना था कि किसी देश पर अच्छी तरह शासन चलाने के लिए उसको, उनको सही ढंग से जानना जरूरी है। इसलिए औपनिवेशिक सरकार ने देश को जानने के लिए विभिन्न सर्वेक्षण करवाए, जैसे गांव में राजस्व सर्वेक्षण, धरती की सतह व गुणवत्ता का सर्वेक्षण, पेड़ पौधों, जीव जंतु और फसलों इत्यादि का सर्वेक्षण। प्रश्न क्या था? औपनिवेशिक शासन के दौरान सर्वेक्षण क्या उद्देश्य थे? तो उत्तर बहुत ही आसान है इसका। औपनिवेशिक शासन के दौरान सर्वेक्षण के उद्देश्य किसी भी विषय से संबंधित जानकारी इकट्ठा करने को सर्वेक्षण कहते हैं। किसी भी विषय से संबंधित जानकारी इकट्ठा करना क्या कहलाता है? सर्वेक्षण कहते हैं। अंग्रेजों का मानना था कि किसी देश पर अच्छी तरह शासन चलाने के लिए उनको सही ढंग से जानना जरूरी हो जरूरी होता है। इसलिए औपनिवेशिक सरकार ने देश को जानने के लिए विभिन्न सर्वेक्षण करवाए थे, जैसे गांव में राजस्व सर्वेक्षण, धरती की सतह पर गुणवत्ता का सर्वेक्षण, पेड़ पौधों और जीव जंतु, फसलों इत्यादि का सर्वेक्षण। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर तेरह कंप्लीट हुआ और आपका अध्याय एक कंप्लीट हुआ। इसके बाद अध्याय दो आता है। अध्याय दो में क्या है? व्यापार में साम्राज्य तक, व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। प्रश्न क्या है यहाँ पे? अध्याय दो का अध्याय दो क्या है? व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। इसका प्रश्न नंबर एक, ईस्ट, देखिए प्रश्न नंबर एक में क्या कह रहा है? ईस्ट इंडिया कंपनी के शुरुआती व्यापारियों को किस नाम से जाना जाता था? प्रश्न क्या है आपका? ईस्ट इंडिया कंपनी के शुरुआती व्यापारियों को किस नाम से जाना जाता था? अ नंबर फैक्टर, बी नंबर दीवान, स नंबर नवाब और द नंबर सौदागर। तो इसका सही आंसर आ जाएगा अ नंबर फैक्टर। इसके बाद प्रश्न नंबर दो, फरमान शब्द का अर्थ है? अ नंबर शाही आदेश, ब नंबर शाही कोतवाल, स नंबर मुफ्त व्यापार और द नंबर संधि पत्र। तो इसका सही आंसर आ जाएगा फरमान शब्द का अर्थ होता है शाही आदेश। अ नंबर का ऑप्शन सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, मालाबार तट किन वस्तुओं के व्यापार के लिए प्रसिद्ध था? अ नंबर गेहूं चावल, ब नंबर काली मिर्च इलायची, स नंबर ज्वार बाजरा और द नंबर रेशम। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ब नंबर काली मिर्च इलायची। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, प्रारंभिक ब्रिटिश शासनकाल में प्रशासनिक इकाइयों को किस नाम से जाना जाता था? A number factory, B number presidency, स नंबर कोर्ट और द नंबर रेगुलेटरी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ब नंबर प्रेसिडेंसी। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर पाँच, किस पुर्तगाली यात्री द्वारा भारत तक पहुंचने के लिए समुद्री मार्ग का पता लगाया था? किस पुर्तगाली यात्री द्वारा भारत तक पहुंचने के लिए समुद्री मार्ग का पता लगाया था? उत्तर बता देंगे आप। उत्तर में क्या है? Vasco da Gama. Vasco da Gama पुर्तगाली खोजी यात्री है। वास्को डी गामा ने चौदह सौ अंठानवे में, वास्को डी गामा ने चौदह सौ अंठानवे में पहली बार भारत तक पहुंचने के लिए समुद्री मार्ग का पता लगाया था। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर पाँच का उत्तर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर छः, इजाजतनामों में क्या आशय है? इजाजतनामों में क्या आशय था? उत्तर देखिए, इजाजतनामे का आशय यह था कि इंग्लैंड की कोई भी व्यापारिक कंपनी इस इलाके में ईस्ट इंडिया कंपनी से होड़ नहीं कर सकती। ये इजाजत इजाजतनामों का में क्या आशय है? तो इजाजतनामे का आशय है कि इंग्लैंड की कोई भी व्यापारिक कंपनी इस इलाके में ईस्ट इंडिया कंपनी से होड़ नहीं कर सकती थी। इस प्रकार प्रश्न नंबर छः कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर सात, बक्सर के युद्ध के पर, क्या परिणाम हुए? उत्तर देखिए, बक्सर का युद्ध आपका यहाँ पे बक्सर का युद्ध कब? सत्रह सौ चौंसठ में। बक्सर का के युद्ध, बक्सर का युद्ध में मीर कासिम की हार हुई। बक्सर के युद्ध में किसकी? मीर कासिम की हार हुई और कंपनी के ने नवाब का एकाधिकार किया, परंतु वे शासन नहीं करना चाहते थे बल्कि व्यापार फैलाना चाहते थे। बक्सर की लड़ाई के बाद कंपनी ने भारतीय रियासतों में रेजिमेंट तैयार कर दिया। रेजिमेंट के माध्यम से कंपनी के अधिकारियों की भारतीय राज्यों की भीतरी मामलों में दखल देने का अवसर मिला। उन्होंने कई प्रकार की संधि और कानून लागू कर दिए। देखिए बक्सर के युद्ध के क्या परिणाम थे तो आप बताएंगे। बक्सर के युद्ध में मीर कासिम की हार हुई। जो बक्सर का युद्ध हुआ था उसमें किसकी? मीर कासिम की क्या हुई? हार हुई। और कंपनी ने बंगाल का एकाधिकार एकाधिकार किया और कंपनी ने क्या किया? बंगाल पर एकाधिकार किया, परंतु वे शासन नहीं करना चाहते थे। कौन? कंपनी शासन नहीं करना चाहते थे, बल्कि व्यापार फैलाना चाहते थे। बक्सर की लड़ाई के बाद कंपनी ने भारतीय रियासतों में रेजिमेंट तैनात कर दिए। रेजिमेंट के माध्यम से कंपनी के अधिकारियों की भारतीय राज्यों के भीतरी मामलों में दखल देने का अवसर मिला। उन्होंने कई प्रकार की संधि और कानून लागू कर दिए। इसके बाद अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, पानीपत की तीसरी लड़ाई क्यों महत्वपूर्ण है? प्रश्न क्या है? पानीपत की तीसरी लड़ाई क्यों महत्वपूर्ण है? उत्तर देखिए, पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हुई। पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई? सत्रह सौ इकसठ में। किसके बीच में हुई? अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हुई। मराठों ने अपनी लूटमार की नीति के कारण सिया तथा जाटों को अपने विरुद्ध कर दिया। मराठों ने अपनी लूटमार की नीति, लूटमार की नीति के कारण सिया और जाटों को अपने विरुद्ध कर दिया, कर लिया। इस कारण युद्ध में कोई भी उनकी सहायता के लिए तैयार नहीं था, जबकि अब्दाली ने अवध के नवाब व रुहेलों से समर्थन प्राप्त कर लिया। परिणाम क्या हुए? परिणाम देखिए इसके। पानीपत की इस लड़ाई में मराठों की बुरी तरह से हार हुई। मराठों के उत्तरी भारत में अनेक अपने आधिपत्य को भारी धक्का लगा। फिर नंबर दो, भारत में हिंदू राज्य स्थापित करने का मराठों का सपना अधूरा रह गया और उनकी एकता भी समाप्त हो गई। नंबर तीन, इस युद्ध के बाद अंग्रेजों का भारत पर अधिकार करने का कार्य आसान हो गया, क्योंकि भारत में उनको बड़ी चुनौती देने वाला कोई नहीं बचा था। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर आठ का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ क्या है? यूरोप के बाजारों में भारत की किन वस्तुओं की मांग अधिक थी? उत्तर देखिए, यूरोप के बाजारों में भारत के बने बारीक सूती कपड़े और रेशम की जबरदस्त मांग थी। उसके अलावा काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी की भी जबरदस्त मांग रही थी। इस प्रकार आप प्रश्न नंबर नौ का उत्तर लिखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, सहायक संधि की शर्तें क्या थीं? उत्तर देखिए, भारतीय शासकों को अपना स्वतंत्र सैन्य बल रखने की इजाज़त नहीं थी। देखो सहायक संधि की शर्तें क्या थी? पहली शर्त है भारतीय शासकों को अपना स्वतंत्र सैन्य बल, स्वतंत्र सैन्य बल यानी अपनी स्वतंत्र सेना रखने का की इजाज़त नहीं थी। दूसरी संधि, इन शासकों की सुरक्षा का भार कंपनी पर था। जो भारत के शासक थे उनकी सुरक्षा का भार किस पे था? कंपनी पे था, किंतु इसके लिए शासकों को शुल्क देना पड़ता था। फिर तीसरी संधि, यदि भारतीय शासक समय पर शुल्क अदा नहीं कर पाते तो वे दंड के रूप में शुल्क के बराबर राजस्व वाला क्षेत्र शासन से छीन लिया जाता था। इस प्रकार से ये प्रश्न नंबर दस का उत्तर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट अगला प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर ग्यारह, वारेन हेस्टिंग द्वारा न्याय व्यवस्था में क्या-क्या सुधार किए गए? उत्तर देखिए, गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग उन महत्वपूर्ण व्यक्तियों में से एक था जिन्होंने कंपनी की ताकत फैलाने में अहम भूमिका निभाई।
सत्रह सौ बहत्तर में नई न्याय व्यवस्था स्थापित की गई। इस व्यवस्था में प्रावधान किया गया कि हर जिले में दो अदालतें होंगी, एक फौजदारी और दीवानी। दीवानी अदालतों का मुखिया कलेक्टर होता था और फौजदारी अदालतें काजी और मुफ्ती देखते थे, लेकिन वे भी कलेक्टर की निगरानी में काम करते थे। इस प्रकार वारेन हेस्टिंग्स द्वारा न्याय व्यवस्था में क्या-क्या सुधार किए गए उसके बारे में बताएं। इसके बाद आपका अगला प्रश्न आता है, प्लासी युद्ध के क्या कारण थे? उत्तर देखिए, सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खान की मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने। देखिए क्या हुआ, सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खान की मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने। कंपनी को सिराजुद्दौला की ताकत से काफ़ी भय था। सिराजुद्दौला की जगह कंपनी एक ऐसा कठपुतली नवाब चाहती थी जो उन्हें व्यापारिक सुविधाएं व रियासतें दे। कंपनी ने प्रयास किए, परंतु सिराजुद्दौला ने उसका विरोध किया। नवाब ने कासिम बाजार पर हमला कर हमला बोला, कलकत्ता भी छीना, इसलिए कंपनी को युद्ध करना पड़ा। नेक्स्ट प्रश्न, इसके बाद प्रश्न नंबर तेरह, यूरोपीय व्यापारी कंपनियों में प्रतिष्ठा प्रतिस्पर्धा के क्या कारण थे? उत्तर देखिए, यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों में एक जैसी चीज़ें खरीदने की होड़ लगी थी। यूरोप के बाजारों में भारतीय वस्तुओं की ज़बरदस्त मांग थी। कंपनियों के बीच इस बढ़ती स्पर्धा से भारतीय बाजारों में इन चीज़ों की कीमतें बढ़ने लगी। इन व्यापारिक कंपनियों के फलने फूलने का यही एक रास्ता था कि वे अपनी प्रतिस्पर्धा प्रतिस्पर्धी कंपनियों को खत्म कर दे। इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर तेरह का उत्तर लिखेंगे। और इसके बाद प्रश्न नंबर चौदह है। प्रश्न नंबर चौदह क्या है? लॉर्ड डलहौजी की विलय नीति क्या थी तथा इस नीति में से किन किन भारतीय राज्यों को अपने नियंत्रण में लिया गया? सबसे पहले आपको बताते हैं, कंपनी के अधिग्रहण की अंतिम लहर, जो कंपनी के अधिग्रहण की अंतिम लहर थी वो अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन के बीच गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में चली। लॉर्ड डलहौजी ने विलय नीति अपनाई। वह नीति यह थी, यह नीति इस तर्क पर आधारित थी कि अगर किसी शासक की मृत्यु हो जाती है और उसका कोई पुरुष लड़का वारिस नहीं है तो उसका राज्य हड़प कर लिया जाएगा और वह राज्य कंपनी के क्षेत्र का अंग बन जाएगा। इस नीति के आधार पर एक के बाद एक कई राज्य जैसे सतारा, संबलपुर, उदयपुर, नागपुर, झांसी अंग्रेजों के नियंत्रण में आ गए। इस प्रकार बच्चों आपका प्रश्न नंबर चौदह का उत्तर कंप्लीट होता है। और इस प्रश्न के साथ जो आपको हमने महत्वपूर्ण प्रश्न बताए अध्याय एक और अध्याय दो के, किस परीक्षा के लिए? वार्षिक परीक्षा के लिए। यदि बच्चों आपको ये प्रश्नों के उत्तर अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।